नमस्ते दोस्तों, आज हम इस कहानी के माध्यम से सीखेंगे कि एक आलसी बच्चे को मेहनती और समझदार कैसे बनाएं। एक गांव में श्याम नाम का एक लड़का रहता था। वह बहुत आलसी और कामचोर था। श्याम का पूरा दिन बिना कुछ किए बीतता था। उसे किसी भी काम में दिलचस्पी नहीं थी, न पढ़ाई में और न ही घर के कामों में। वह हमेशा बहाने बनाता और समय बर्बाद करता था। श्याम के माता-पिता उससे बहुत परेशान थे। उन्होंने उसे कई बार समझाने की कोशिश की, लेकिन श्याम पर कोई असर नहीं होता। गांव के लोग भी उसे आलसी कहकर चिढ़ाते थे, लेकिन श्याम की आदतें नहीं बदलती थी। उसे सिर्फ आराम करना और खेल कूद करना पसंद था। एक दिन गांव में एक संत आए। वे बहुत विद्वान और समझदार थे। गांव के लोग उनके पास अपने समस्याओं का समाधान लेने जाते थे। श्याम के माता-पिता ने भी संत से मुलाकात की और उन्हें श्याम की समस्या के बारे में बताया। संत ने श्याम को मिलने के लिए बुलाया। संत के पास गया। संत ने उसे प्यार से पूछा, बेटा तुम अपने जीवन में क्या करना चाहते हो? श्याम ने जवाब दिया, मुझे कुछ नहीं करना, बस आराम करना अच्छा लगता है। संत ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, लेकिन आराम का असली आनंद तब आता है जब हम मेहनत से कुछ प्राप्त करते हैं। क्या तुम मेरे लिए एक काम कर सकते हो? श्याम ने सोचा कि संत ने कोई आसान काम दिया होगा, इसलिए उसने हाँ कर दी। संत ने उसे गांव के बाहर एक पहाड़ी पर जाकर एक पत्थर लाने को कहा। श्याम ने मन मारकर यह काम करना शुरू किया। वह धीरे धीरे पहाड़ी की ओर चला, लेकिन जैसे जैसे वह चढ़ता गया उसे थकान महसूस होने लगी। पहाड़ी पर चढ़ना और पत्थर उठाना उसके लिए मुश्किल हो गया। उसने सोचा कि यह काम बहुत कठिन है, लेकिन फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी। काफी प्रयास के बाद वह पत्थर लेकर संत के पास लौट। संत ने श्याम से कहा, देखो, यह पत्थर तुम्हारे परिश्रम का फल है। अगर तुम इसी तरह मेहनत करोगे तो तुम्हें जीवन में बड़ी सफलताएं मिलेंगी। काम चोरी और आलस से कुछ भी प्राप्त नहीं होता, लेकिन मेहनत से हर चीज मुमकिन है। श्याम को संत की बात समझ में आ गई। उसने महसूस किया कि उसकी आलसी आदतों ने उसे केवल कमजोर और बेकार बना दिया था। उसने तय किया कि अब से मेहनत करेगा और अपने जीवन को बेहतर बनाएगा।
इसके बाद श्याम ने धीरे धीरे अपने आलस को छोड़ दिया और पढ़ाई में ध्यान देना शुरू किया। वह गांव के अन्य बच्चों के साथ मिलकर काम करने लगा। कुछ ही समय में उसकी मेहनत रंग लाई और वह पढ़ाई में भी अच्छा करने लगा। गांव के लोग भी अब उसकी तारीफ करने लगे थे। श्याम ने अपनी आलसी आदतें पूरी तरह से छोड़ दी और मेहनत के महत्व को समझ लिया। वह जान गया कि मेहनत से ही सच्ची खुशी और सफलता प्राप्त होती है। संत की सीख ने उसके जीवन को बदल दिया और वह एक जिम्मेदार और मेहनती लड़के के रूप में गांव में प्रसिद्ध हो गया।